यदि आपको घूमने का शौक हैं और आप जैपुर नहीं गए तो समझ लो आपने अभी तक हिंदुस्तान की सबसे प्यारी जगहों में से एक तो देखी ही नहीं हैं। जैपुर के बारे में तो यहां तक कहा जाता है कि पूरा भारत घूम लिये लेकिन जैपुर नहीं देखा तो आप पूरा भारत ही नहीं घूमें। जैपुर की ज्यादातर एतिहासिक इमारते आपको गुलाबी रंग की देखने को मिल जाएगी। इसलिए इस शहर को गुलाबी शहर भी कहा जाता है। राजस्थन की राजधानी जैपुर संस्कृती, विरासत तथा मोह लेने वाली इमारतों की घूमी है। यहां के महलों की सुन्दरता ववास्तुकला देख आप जिंदगी में कभी इस शहर को नहीं भूल पाएंगे। जैपुर राजाओ का शहर भी रहा हैं अतह यहां आकर आपको राजाओ महराजों के जीवन को पास से जानने का भी मौका मिलेगा। जैपुर में कई सारे परिटन स्थल हैं जहां पर हर वर्ष लाखो लोग घूमने के लिए आते हैं। इना करशक स्थलों को घूमना ना केवल आपको आनंदित महूसस कराता हैं बल्कि आपको एक खूपसूरत दुनिया का अनुभव भी कराता हैं। चलिए जानते हैं जैपुर के कुछ प्रमुख टूरिस्ट प्लेस के बारे में डैश। हवा महल जैपुर के सबसे प्रसिद्ध दर्शन स्थलों में से एक हैं। पूरी दुनिया से जो लोग जैपुर आते हैं, उनकी लिस्ट में हवा महल भूमने का प्लान जरूर होता है। महराजा सवाई प्रताप सिंग ने सन 1799 में इस महल का निर्मान कराया था। लालवं गुलाबी बलुआ पत्थरों से बने इस किले में 935 छोटी खिर्कियां बनाई गई हैं, ताकि हवा आराम से महल में प्रवेश कर सके। इस दुर्ग को बनाने में तकनीकी कौशल वा बेहतरीन शिल्पकला का इस्तिमाल किया गया है। पांच मंजिला इस किले में एक मंजिले से दूसरी मंजिल में जाने के लिए कोई भी सीडिया नहीं बनी हैं, धहलान के सहारे ही दूसरी मंजिल में प्रवेश किया जाता है। आगे की जानकारी के लिए अगला विडियो देखें।